तो बहतर है कि आप मांग दिल्ली तक पहुंचाए और बात ये कहीं जाए कि आपके यहां बैटे हुए लोग कोई फैदला है लिपा रहा है तो कंजगा है इनकों से हमको निजाद दिलाइए यही मांग कंजगा हो कर ले मुझे लगता है कि कारवाई से करने से जादा जल्दी फैदला होने की उमीद आप नेतर तो कोई बतलाप के संदर में ले सकते हैं यह सुझाओ जरू मैं इस मंचे से जहना चाहता हूँ कि कुल मिलाकर इस लड़ाई को एक हारी हुई लड़ाई के रूप में खतम नहीं कर दिया जाए ऐसा नहीं कि कोई परेड़ाम नहीं आ रहा है तो हमको चोर रास्ते से बचने की कोशिश करें या तो लड़ाई शुरू नहीं कर दी दी और अगर लड़ाई शुरू की है त को से अंजाम तक पहुंचना चाहिए वह अंजाम जिसमें हमारे चोड़े चोड़े आत्मी को यह बहुत हो कि उसका सम्मान सुरुटे तरह नेत्रत के संदर में यह दाग ना लगने पाइदा मुझी इस बात को यह सचेत रहने हैं तो हम इतारे को सचेत रही है कोई यह ना सम पिर कमते कम अपना सर तो सलामत रख पाएं सब्मान के साथ इसके लिए हमें कोशिक आगरी दब्सक करनी चाहिए तो यह धरना चाहिए चार दिन चले या चोड़ा दिन चले कुल मिलाकर जिस फैदले पर सामिट आ हो यह फैदला के इनी चार लोगों का नहीं होना चाहिए बलकि जिस जगह पर बैठ कर हम यह बात कर रहे हैं इस जगह पर बैठ कर ही जिस मांग पर सामुश जहमती बने उस नतीजे पर पहुचने की कोशिश करनी चाहिए और जो भी फैदला इस धरने के अंसर कर जब भी लिया जाता रहेगा मेरे दोनों संस्तान चाहिवा है अरी मैं वहां आपके साथ हूं आगे बेठा रहा हूं कोगी ये बात किसी के सामान की नहीं संमान की है और समान की लड़ाइं तभी सब्सक्राइब तो आने वाले अन्य लोगों के लिए सबक रहेगा कि कोई ऐसा दोस्था कभी ना करपाए और सुमन पांडे के संदर में एक बार फिर उसको मैं समर्शन देता हूं उन्हों ने जो कारी किया पही लोगों इससे बैठक में लेखना चाहिए था लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि किसी पार्टी को यह फैसला करने का जिचार नहीं होता है उसकी बैठक में कप पूं रहेगा पदलगार का जैसली इस बात का है कि जहां पर कोई न पहुंक तके वहां आबर वहाँ पहुंच जांग और समाज को चित्र प्रकड़ करके जिए कि वहां पर असल में हुआ क्या था यह जताने की कोशित बताने की कोशित प्रर्ण फमन्ड़े कर रहे हैं ऐसी कोशित आगे भी अगर कोई करता है तो उसको भी मेरा फूर समर्तर रहेगा ÖP मुझे इस मौके पर भूलने का अफ़र दिया इसके लिए हिर्दे स्याबार बहुत बहुत धन्यवाद